हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का xpclasses में। मेरा नाम है मुकुंद और कक्षा बारह गणित की स्टार्टिंग करते हैं अध्याय एक संबंध एवं फलन से relation and function. और इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत हम लोग बात करने वाले हैं प्रश्नावली एक दशमलव एक के Part-1 की। इसमें आपके उदाहरण और पूरा कॉन्सेप्ट रहेगा जिसको आपको अच्छी तरीके से समझ, समझना है। इसके अलावा अगर आप पुराने वीडियो देखना चाहते हैं तो कक्षा बारह गणित की प्लेलिस्ट आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगी, जहां से आप पुराने वीडियो देखकर अपनी तैयारी पूरी कर सकते हैं। इसके अलावा सिलेबस और बाकी सारी चीजों का जो वीडियो है वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो उनको जरूर देखिएगा। तो अभी बात करते हैं प्रश्नावली 1.1 के Part-1 की, ठीक है। संबंध के बारे में बात करते हैं और स्टार्ट करते हैं कि यहाँ पर दो समुच्चय आपने मान लिए, ठीक है। दो समुच्चय इस प्रकार से ले लिए, ए ले लिया वन टू थ्री फोर और बी ले लिया A B C D E. अब अगर संबंध के बारे में बात करें तो संबंध में ये होगा कि आपको कुछ कहेगा संबंध के बारे में, अगर उनका जो संबंध हो रहा है वो किस प्रकार से, दो समुच्चयों के बीच में एक रिलेशन कराना है तो उसके लिए वो कंडीशन कुछ देगा। तो यहाँ पर आपने किस इस प्रकार से ले लिया कि ए क्रॉस बी जो है वो अंकों और अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम का संयोजन है, मतलब उनके जो क्रम है एक जैसा, उसको अगर अपन मान के चल रहे हैं, यानी वन को ए से मिला रहे हैं, टू को बी से मिला रहे हैं, थ्री को सी से मिला रहे हैं और फोर को डी से मिला रहे हैं, इस प्रकार से मिला दिया। तो यहाँ पर आपको तीन चीजें निकल के आती हैं, पहला प्रांत, सहप्रांत और परिसर, ठीक है। प्रांत, दूसरा सहप्रांत और तीसरा परिसर, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो इसमें आपको ये ध्यान रखना है अच्छे से कि भाई प्रांत क्या है। तो प्रांत जो होगा वो पहले घटक का या पहले समुच्चय के जो अवयव होंगे उनको अपन प्रांत बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर हो जाएगा आपका प्रांत यानी Domain. यहाँ पर आप वन टू थ्री फोर कह रहे हैं प्रांत। इसके बाद सहप्रांत की बात कर लें तो जो दूसरे समुच्चय के अवयव है उनको अपन सहप्रांत बोल रहे हैं, यानी A B C D E पूरे, ठीक है। ये पूरा जो दूसरा समुच्चय होगा उसको अपन सहप्रांत बोल देते हैं। तो A B C D E ये कहलाएगा सहप्रांत। और Range क्या कहलाएगी, परिसर क्या कहलाएगा, तो दूसरे समुच्चय में जितने अवयव कनेक्टेड हैं, कौन कौन कनेक्टेड है, ए बी सी और डी, ये कनेक्टेड है। तो जितने अवयव कनेक्टेड होते हैं उन्हें अपन कहते हैं परिसर, यानी परिसर क्या कहलाएगा, परिसर कहलाएगा ए बी सी और डी। तो ये आपको ध्यान रखना भाई कि प्रांत यानी Domain क्या है यहाँ पर वन टू थ्री फोर है, Codomain क्या है A B C D E है, Range क्या है ए बी सी डी है। तो ये चीज आपको सह प्रांत से पहले ध्यान रखनी है अच्छी तरीके से, संबंध से पहले अच्छी तरीके से समझ लेनी है, ठीक है, कि प्रांत, सह प्रांत और परिसर क्या कहलाता है। ये चीज आपने कक्षा ग्यारह में पढ़ रखी होगी, कोई दिक्कत है नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि अगर संबंध हमने बनाया तो आप, मैंने क्या बोला कि संबंध एक से वन से ए में बना है, टू से बी में बना है, थ्री से सी में बनाया, फोर से डी में बना। तो यहाँ पर आर बराबर रिलेशन are ले लिया इस प्रकार से, और आप दिखा रहे हो कि one A two B three C और फोर डी, इस प्रकार से आपने संबंध दिखा दिया, ठीक है।
तो संबंध क्या है एक्चुअली में? संबंध और कुछ नहीं, समुच्चय ए से समुच्चय बी में, समुच्चय ए से समुच्चय बी में कोई संबंध आर, कोई संबंध आर कार्तीय गुणन ए क्रॉस बी का एक उप समुच्चय होता है, ठीक है। ये हो गई परिभाषा। रिलेशन क्या है कि दो सेट है ए से बी में, उनमें अगर हम कार्टेशियन प्रोडक्ट लगाते हैं, कार्तीय गुणन लगाते हैं और कोई एक कंडीशन के आधार पे ए क्रॉस बी का एक उप समुच्चय प्राप्त होता है या ए क्रॉस बी प्राप्त होता है, तो वो आपका एक संबंध कहलाता है। तो R proper subset of A cross B, ये क्या है भाई? R proper subset A cross B, इसको आप ध्यान रख सकते हैं। ये तो हो गई परिभाषा, ठीक है। पढ़ते कैसे हैं? अब मान लीजिए संबंध जो आर दिया है, संबंध आर, इस संबंध आर के अंदर एक अवयव हमने ए बी ले लिया, क्या ले लिया? एक अवयव ए बी ले लिया। तो ये जो एक अवयव ए बी है, इसको किस प्रकार से पढ़ते हैं ये समझिए। यदि A B belongs to R है, मतलब ए बी एक जो अवयव है वो कैपिटल आर के अंदर है, है तो इसे ए आर बी लिखा जाता है तथा इस ए बी से संबंध आर के द्वारा संबंध है पढ़ा जाता है। कैसे पढ़ते हैं? ए जो है वो बी से संबंध आर के द्वारा संबंध है, यानी कि A is related to B by the relation R, A is related to B by the relation R, इस प्रकार से पढ़ा जाता है, ठीक है। अगर ए बी आर के अंदर नहीं है तो कैसे पढ़ते हैं? यदि A B not belongs to R है तो इसे ए आर डैश बी लिखा जाता है तथा ए बी से संबंध आर के द्वारा संबंध नहीं है पढ़ा जाता है। क्या पढ़ते हैं इसे? अगर ए बी आर के अंदर नहीं है तो इसे ए आर, आर में एक डैश लगाते हैं, बी इस प्रकार, तथा ए बी से संबंध आर के द्वारा संबंध नहीं है ये पढ़ते हैं, यानी A is not related to B by the relation R, A is not related to B by the relation R, ठीक है। तो ये तो कक्षा 11 में भी आपने पढ़ रखा होगा और ये सारी चीजें आपकी कक्षा 11 की ही है। अब आगे आपको देखना है कि 12 में अब आपकी स्टार्टिंग जो होनी है संबंध के प्रकार के लिए, वो क्या होनी है, किस प्रकार से पढ़ना है आपको, ठीक है। तो पहला आपको जो संबंध पढ़ना है वो है आपका रिक्त संबंध, यानी Empty Or Void Relation. बहुत ही सरल चीज है, नाम से ही जग जाहिर है, रिक्त संबंध ऐसा संबंध जिसमें कोई भी अवयव नहीं होंगे वो आपका रिक्त संबंध हो जाएगा सिंपली, ठीक है। तो किसी समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक रक्त रिक्त संबंध कहलाता है। अब यहां पर बात कर रहे हैं किसी समुच्चय ए पर, दो जो समुच्चय हैं वो खुद में ए ही है, मतलब आर जो आप ले रहे हो, आर जो आप संबंध बना रहे हो वो ए क्रॉस ए के लिए बना रहे हो। किसके लिए बना रहे हो? ए क्रॉस ए के लिए बना रहे हो, समझ गए। तो कोई समुच्चय ए के लिए बात कर रहा है, इसका मतलब दोनों ही में आपने ए का इस्तेमाल किया है, ए के लिए भी ए है और बी के लिए भी ए है संबंध में, ठीक है।
तो रिक्त समुच्चय क्या है? किसी समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक रिक्त संबंध कहलाता है यदि ए का कोई भी अवयव ए के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है, ए का कोई भी अवयव ए के ही किसी भी अवयव, अन्य अवयव से संबंधित नहीं हो रहा है तो वह रिक्त संबंध कहलाएगा। यानी कि जो समुच्चय, यानी कि जो संबंध आर है, संबंध आर में कोई भी अवयव नहीं आए, यानी वो एक Empty सेट है, अर्थात आर बराबर phi subset of A cross A, ठीक है। अब उदाहरण से समझते हैं इसका मतलब क्या है। उदाहरण से बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल देख लीजिए, माना ए बराबर थ्री तीन सात, यहाँ पर तीन सात का एक समुच्चय ले लिया इस प्रकार से, और आर आपको कह रहा है कि A B such that A belongs to A, B belongs to A, A जो है वो ए के अंदर है और बी भी ए के अंदर है, तथा ए प्लस बी एक विषम संख्या को प्रतिनिधित्व कर रहा है। ए और बी को जोड़िए और एक आपकी विषम संख्या मिलनी चाहिए, ये संबंध बता रहा, ठीक है। तो अगर आप देखें कि जो सेट दिया था ए बराबर तीन सात, उसमें किन्हीं भी दो संख्याओं को जोड़ लीजिए तो क्या विषम संख्या मिलेगा? नहीं मिलेगा। मतलब तीन और तीन को जोड़िए, नहीं विषम संख्या मिलेगी। तीन सात सात तीन सात सात, किसी किन्हीं भी दो संख्याओं को जोड़ने पर आपको कोई भी विषम संख्या प्राप्त नहीं हो रही। तो यहां से कह देंगे मैं कोई भी संख्या एक विषम संख्या नहीं है, इसलिए आर में कोई अवयव नहीं होगा। अब जब आर में कोई अवयव नहीं होगा, इस अतः आर एक रिक्त संबंध है। बात समझ में आई? ठीक है, इस तरीके से है। रिक्त संबंध की परिभाषा बहुत ही सिंपल है, सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप उदाहरण देखना चाहो तो ऐसे देख सकते हो कि मान लिया, माना ए बराबर वन टू थ्री फोर, एक समुच्चय ले लिया, ठीक है, और आर आपको कह रहा है संबंध कि ए बी ए such that A minus B बराबर दस। क्या यहां पर किन्हीं भी दो संख्याओं को घटाने पर कभी आपको दस मिलेगा? नहीं मिलेगा। सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या को आपस में घटाएंगे तो चार में से ही जाएगा, तीन ही मिलेगा, ठीक है, दस नहीं मिलेगा। वो कह रहा है ए माइनस बी बराबर दस कर दीजिए, ए माइनस बी बराबर दस नहीं होगा। तो यहां पर आप कह रहे हैं कि चूंकि दिए हुए संबंध से किन्हीं भी दो संख्याओं का अंतर दस नहीं होगा, अतः आर एक रिक्त संबंध है। बात समझ गए होंगे रिक्त संबंध क्या होता है, किस प्रकार से होता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सार्वत्रिक समुच्चय देखते हैं। सार्वत्रिक समुच्चय नहीं, सार्वत्रिक संबंध है, यहाँ पर सार्वत्रिक संबंध लिखना है, ठीक है। सार्वत्रिक संबंध की बात कर रहे हैं अपन, ठीक है। तो सार्वत्रिक संबंध यानी Universal Relation की बात कर लें तो अब देखो रिक्त संबंध में कोई भी अब नहीं है, अवयव नहीं होना चाहिए। सार्वत्रिक संबंध में आपके जितने भी कार्तीय गुणन में अवयव हो सकते हैं, ए क्रॉस बी क्या है, ए क्रॉस बी में जितने भी अवयव मिल सकते हैं कार्तीय गुणन में ए और बी में, या कोई एक समुच्चय ए ले लिया उसी का उसी से कराएंगे तो उसमें जितने भी अवयव मिल सकते हैं वो सारे अवयव सार्वत्रिक समुच्चय संबंध के अंतर्गत आ जाएंगे, ठीक है। सार्वत्रिक संबंध में जित सारे अवयव अगर आ जाते हैं तो उस, उस संबंध को अपन सार्वत्रिक संबंध कहते हैं, Universal Relation बोलेंगे। क्लियर है? देखो किसी समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक सार्वत्रिक संबंध कहलाता है।
यदि ए का प्रत्येक अवयव ए के सभी अवयव से संबंधित है, ए का प्रत्येक अवयव ए के सभी अवयव से संबंधित हो जाए, अर्थात आर बराबर ए क्रॉस ए, आर बराबर ए क्रॉस ए। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लिया, माना ए बराबर तीन सात ऊपर ही की तरह, अब ए बराबर तीन सात ले लिया और अगर सम ए क्रॉस ए निकाला तो आपको पता है ए क्रॉस ए कैसे बनेगा, आर बराबर तीन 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 सात सात तीन सात सात, ठीक है। ये आपने कक्षा ग्यारह में पढ़ रखा है कि ए क्रॉस ए करना है तो कैसे करेंगे, अगर ए से ए में ले रहे हैं, यहाँ पर भी तीन सात है, यहाँ पर भी तीन सात है, तो तीन का तीन से कराया तो तीन तीन, तीन का सात से कराया तो तीन सात, फिर सात का तीन से कराया तो सात तीन एंड सात का सात से कराया तो सात सात, इस प्रकार से आर आपको मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप दिखा रहे हैं कि चूंकि आर जो है वो ए क्रॉस ए है, इसलिए आर ए में सार्वत्रिक समुच्चय है, आर ए में सार्वत्रिक समुच्चय है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, मान लिया और उदाहरण देख लीजिए, मान लिया ए बराबर वन टू थ्री फोर है इस प्रकार से, और संबंध आर दे रहा है A B such that mod of A minus B greater than equal to zero. अब यहाँ का देखो, जो भी आपको दिया करे संबंध में या रिलेशन में जो भी दे रहा है उसको समझने की कोशिश किया करो। बोल क्या कहना, क्या बोला वो कि mod of A minus B, मतलब ए और बी को घटाओ और उनका मापांक हमेशा greater than equal to zero रहेगा, बिल्कुल रहेगा। अगर आप यहां पर किन्हीं भी दो संख्याओं को उठा लो, एक दो तीन चार ये संख्याएं आप देख रहे हो, किन्हीं भी दो संख्याओं को उठाओ, उनका अंतर और उनका मापांक निकालो, तो चूंकि मापांक यानी मॉड लगा होने से वो वैल्यू या तो जीरो आएगी या जीरो से बड़ी आएगी, क्योंकि पॉजिटिव हो जाएगी, मॉड लगाने से वो संख्या आपकी धनात्मक हो जाती है। तो यहां पर यही बात कर रहे हैं अपन, ठीक है। तो चूंकि दिए हुए समुच्चय के प्रत्येक अवयव के अंतर का मापांक शून्य से सदैव बड़ा या बराबर होगा, अतः आर एक सार्वत्रिक समुच्चय है, ठीक है। आर एक सार्वत्रिक, क्योंकि आपको हर एक संख्या मिलेगी, आपको हर एक संख्या प्राप्त होगी। कोई भी दो संख्याओं को उठा के उनको घटा दो, उनका मापांक लगाए, या तो वो जीरो मिलेगा या जीरो से बड़ा मिलेगा, तो ये कहलाएगा आपका सार्वत्रिक संबंध, ठीक है। सार्वत्रिक क्या कहलाएगा, सार्वत्रिक संबंध। यहां पर संबंध है, समुच्चय गलती से लिख गया, ठीक है। सार्वत्रिक संबंध कहलाएगा, क्या कहलाएगा, सार्वत्रिक संबंध कहलाएगा, इस प्रकार से, ठीक है, सार्वत्रिक संबंध कहलाएगा, ध्यान रखिएगा। तो ये आपका नोट्स के तौर पे अच्छी तरीके से आप ध्यान रख सकते हैं। आगे बात करते हैं, रिक्त संबंध तथा सार्वत्रिक संबंध को कभी-कभी तुच्छ यानी ट्रिपल संबंध भी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं एनसीईआरटी किताब का आपका, और उदाहरण नंबर एक की बात कर लेते हैं। इस प्रकार से दिया कि मान लीजिए एक किसी बालकों के स्कूल के सभी विद्यार्थियों का समुच्चय है, ठीक है।
और आगे कह रहा है कि दर्शाइए आर जो दिया है A B such that A B की बहन है द्वारा प्रदत्त संबंध एक रिक्त संबंध तथा R dash A B such that A तथा बी की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम है द्वारा प्रदत्त संबंध एक सार्वत्रिक संबंध है, ठीक है। तो रिक्त संबंध और सार्वत्रिक संबंध की बात कर रहा है, बहुत ही सिंपल चीज है। अब जरा आप यहाँ पर लॉजिक लगाइए, ध्यानपूर्वक समझिए कि हो क्या रहा। पहली बात तो वो कह रहा है कि जो ए है वो बालकों का स्कूल है और वो कह रहा है ए बी ए बी की बहन है, तो बालकों के यानी लड़कों के बॉयज स्कूल में क्या कोई लड़का किसी लड़के के लिए बहन होगा? नहीं होगा, है ना। लड़कों के स्कूल में कोई भी किसी के लिए बहन नहीं हुआ, तो चूंकि कोई भी संबंध नहीं स्थापित हो रहा तो ये एक रिक्त संबंध हो जाएगा, सिंपली सिंपल, ठीक है। और दूसरी बात करें आर डैश, तो A B such that A तथा बी की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम है। अब आप जरा सोचो कि किन्हीं भी दो पर्सन की अगर आप ऊंचाइयों का अंतर निकाल लें तो वो हमेशा तीन मीटर से कम ही रहेगा कि नहीं? यही तो वो कह रहा कि ए तथा बी की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम है और दो लोगों की ऊंचाइयों का अंतर हमेशा तीन मीटर से कम रहेगा, कभी भी तीन मीटर से ज्यादा तो हो ही नहीं सकता, है ना, हमेशा तीन मीटर से कम ही रहेगा, इसीलिए यह एक सार्वत्रिक समुच्चय संबंध हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सार्वत्रिक संबंध हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। तो बस ये थ्योरी आपको लिख लेनी है। तो यहां से आप यह लिख देंगे कि चूंकि स्कूल बालकों का है, देख रहे हैं आप, आपको कहा गया कि स्कूल बालकों का है, इसलिए स्कूल का कोई भी विद्यार्थी स्कूल के किसी भी विद्यार्थी की बहन नहीं हो सकता है, ये बात क्लियर है, ठीक है। और अतः आर बराबर आपका फाई है, उसमें आर में कोई भी एक अवयव उपस्थित नहीं होगा, इसलिए आर एक रिक्त संबंध है, सीधी सिंपल बात, ठीक है। ये आप थ्योरी के रूप में लिख देंगे या बता रहे हो। और किन्हीं भी दो विद्यार्थियों की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम होना ही चाहिए, हमेशा कम रहेगा, ठीक है, ये भी कह सकते हैं हमेशा कम रहेगा। अतः आर डैश बराबर हो जाएगा ए क्रॉस ए, आर एक सार्वत्रिक संबंध है, इतनी चीज आपको बता देनी है, ठीक है। अब आते हैं मेन आपके जो टॉपिक है, मेन पॉइंट है, मेन टॉपिक आपको समझना है संबंध के प्रकार में, सौतुल्य, सम्मित और संक्रामक संबंध, उनके बारे में जानते हैं और इन्हीं से आपके सवाल आते हैं। तो सौतुल्य संबंध के बारे में बात करते हैं, यानी रिफ्लेक्सिव रिलेशन। सौतुल्य संबंध क्या है? किसी समुच्चय ए पर कोई संबंध आर सौतुल्य कहलाता है यदि ए का प्रत्येक अवयव स्वयं से आर के द्वारा संबंधित होता है, ठीक है। यहां पर समझने की बात करो कि जो भी आपके दो समुच्चय रहेंगे वो स्वयं के लिए कह रहा है, मतलब ए से है तो ए के ए के लिए ही बात कर रहा, ठीक है, ए से ए के लिए ही बात कर रहा है, पहली बात तो। और कोई भी जो अवयव होगा वो स्वयं से स्वयं के लिए बन जाएगा। जैसे मतलब अगर ए के अंदर स्मॉल ए है तो स्मॉल ए के लिए अगर अपन बना रहे हैं तो small a small a belongs to अगर कैपिटल आर का रहा है तो वो सौतुल्य के लिए बात करेगा, ठीक है, वो सौतुल्य हो जाएगा। इस प्रकार से आपको दिखाना है, समझिए एग्जाम्पल में बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा आपको।
आगे देखें, अतः किसी समुच्चय ए पर कोई संबंध आर स्वतुल्य कहलाता है यदि प्रत्येक A belongs to capital A के लिए, ए जो है वो कैपिटल ए के अंदर है के लिए A belongs to capital R हो जाए, A A belongs to capital R. Example में समझिए, माना ए बराबर वन टू थ्री है, अब कैपिटल ए के अंदर वन टू थ्री आपके अवयव दिए हैं और कैपिटल आर के अंदर जो संबंध है उसके अंदर इस प्रकार से बन जाए one one two two three three one three two one, तो आर एक स्वतुल्य संबंध है। यहां पर यह समझने की बात है कि अगर एक के लिए आप देख रहे हो वन वन है, टू के लिए टू टू है एंड थ्री के लिए थ्री थ्री है, ये बाकी के दो हो चाहे ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपको तो अगर ये कह रहा है अगर कैपिटल ए के अंदर मान लीजिए स्मॉल ए बी सी होता और कैपिटल आर संबंध के अंदर वो इस प्रकार से A A B B and C C बना देता तो ये जो आर होता ये एक स्वतुल्य संबंध कहलाता। बात समझ में आ गई। अगर जो दिया है तो उसके जो अवयव है उनके लिए ज्यों का त्यों बन जाए तो वह एक स्वतुल्य संबंध हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहां पर देख लीजिए, अगर आर डैश मान लिया आपने कि one one three three two one और थ्री टू दिया, इस प्रकार से दे दिया, तो यहां आप देख रहे हो कि एक के लिए वन वन दिया है और तीन के लिए थ्री थ्री दिया है, लेकिन जो टू है उसके लिए टू टू नहीं दिया, ठीक है, टू टू नहीं दिया है। इसका मतलब जब टू एंड टू, ये चूंकि two two not belongs to R dash है इसलिए आर डैश एक स्वतुल्य संबंध नहीं है। क्लियर हो गई बात। जो अवयव दिए होंगे उनके पूरे के लिए सेम टू सेम बनना चाहिए तो वो स्वतुल्य होगा, अन्यथा नहीं होगा। आगे बात करते हैं, और ये सारी परिभाषाएं आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। स्वतुल्य क्या होगा, सममित क्या होगा, संक्रामक क्या होगा। सममित की बात कर लेते हैं। सममित संबंध यानी सिमेट्रिक रिलेशन। तो सिमेट्रिक रिलेशन क्या है कि मान लीजिए अगर कोई संबंध आर के अंदर ए बी बना रहा है, क्या बना रहा है, ए बी, और आर के अंदर ही आपको बी ए भी मिल जाए, ए बी है, ध्यान रखिएगा, क्या क्या कह रहे हैं कि ए बी है और आपको बी ए भी मिल जाए तो वह कहलाता है सममित संबंध। परिभाषा देखते हैं कि किसी समुच्चय ए पर कोई संबंध आर सममित कहलाता है। किसी समुच्चय ए पर कोई संबंध आर सममित कहलाता है। कब कहलाता है? यदि A B belongs to capital A, जो समुच्चय है, सेट है, उसके अंदर दो अवयव ए बी दिए के लिए अगर A B belongs to R है, A B belongs to R है, implies that B A belongs to R प्राप्त होता है। अगर ए बी है और बी ए मिल जाए तो वह एक सममित संबंध कहलाता है। देखिए एग्जाम्पल समझते हैं। माना ए बराबर वन टू थ्री फोर, ठीक है, ए में एक दो तीन चार दिए हैं आपको, और कैपिटल आर संबंध के अंदर दे दिया इस प्रकार से one three one four three one two two and four one, इस प्रकार से दे दिया, ठीक है।
तो यहाँ समझने की कोशिश कीजिए, देखिए वन थ्री है तो वन थ्री के लिए थ्री वन है, बिल्कुल। वन फोर है तो वन फोर के लिए फोर वन है, एंड टू टू के लिए तो टू टू स्वयं का ही रहेगा, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ देख रहे हो कि वन वन थ्री के लिए थ्री वन है, वन फोर के लिए फोर वन है, तो आप कह रहे हैं कि आर एक सममित संबंध है। क्या है? आर एक सममित संबंध बता रहे हो आप, ठीक है। और आर डैश देखो one one two two three three one three, तो यहां आपने गौर किया कि ये वन थ्री है और वन थ्री के लिए थ्री वन होना चाहिए, जो कि नहीं दिया है, थ्री वन नहीं दिया है, चूंकि one three belongs to R dash, लेकिन three one not belongs to R dash, इसलिए आर डैश सममित संबंध नहीं है। मतलब उसका उल्टा हो जाए, अगर ए बी है तो बी ए मिल जाए, अगर सी डी है तो डी सी मिल जाए, इस प्रकार से है तो सममित संबंध होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, और कोई भी दिक्कत होती है तो फिर से मेरी आवाज को, फिर से मेरी बात को सुनना है, ठीक है। हाँ, संक्रामक संबंध देखते हैं, यानी ट्रांसटिव रिलेशन। तो संक्रामक संबंध क्या है कि किसी समुच्चय ए पर कोई संबंध आर संक्रामक कहलाता है यदि A B C belongs to capital A के लिए। सौतुल्य में देखा आपने केवल एक चीज थी, small A belongs to capital A कह रहा था। सममित में दो चीजें, A B belongs to capital A, संक्रामक में तीन चीजों गई थी, A B C belongs to capital A, ठीक है। तो अगर A B C belongs to capital A है तो यहां पर आप देख रहे हो कि A B belongs to R हो जाए, B C belongs to R हो जाए, अगर दो चीजें दी हैं तो फिर A C belongs to R मिल गया तो वह है आपका संक्रामक संबंध हो जाएगा, ठीक है। गौर कीजिएगा यहां पर A B belongs to R और B C belongs to R में यहां पर जो इसका दूसरा और इसका पहला, ये दोनों जो चीजें कॉमन है इनको हटा देंगे, ये बी और बी हटा दिया और किसको ले लेंगे, ये ए और सी को ले लेंगे। ये ए यहां से उठाया और यहां से सी उठाया और A C belongs to R दिखा दिया। अगर ये चीज हो रही है तो वो जो संबंध होगा वो संक्रामक संबंध कहलाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल ले लिया कि माना ए बराबर वन टू थ्री और आर के अंदर one two two three and one three दिया है, तो आर एक संक्रामक संबंध है। ये देख पा रहे हो आप, देखिए वन टू था, यहां से टू एंड टू थ्री में से यहां से टू और दोनों ये हटाए तो क्या मिल गया अपन को, वन थ्री मिल गया, और वन थ्री मिल रहा है तो हम कह रहे हैं कि आर एक संक्रामक संबंध है, ठीक है। और आर डैश देख लो, जैसे यहाँ वन थ्री दिया, थ्री टू दिया तो यहाँ वन वन दे दिया, लेकिन होना क्या चाहिए समझिए, यहाँ वन थ्री था, ये थ्री टू था, तो यहां से अगर थ्री थ्री हटाएंगे तो अपन के पास होना चाहिए था वन एंड टू, लेकिन दिया है वन वन, तो ये फिर संक्रामक संबंध नहीं कहलाएगा, आर डैश संक्रामक संबंध नहीं कहलाएगा, ठीक है ना। तो चूंकि one three belongs to R dash और three two belongs to R dash है, लेकिन one two not belongs to R dash, इसलिए आर डैश संक्रामक संबंध नहीं है, ठीक है।
अगर कोई भी संबंध स्वतुल्य, सममित और संक्रामक तीनों ही हो जाता है तो उसे अपन तुल्यता संबंध कह देते हैं। ये तीनों संबंध की परिभाषाएं आपको अच्छे से दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। अच्छे से आपको दिमाग में ध्यान रखनी है कि सौतुल्य के लिए क्या, भाई सौतुल्य के लिए अगर A A belongs to R हो जाए तो वो सौतुल्य हो जाएगा। सममित के लिए क्या, यदि ए बी दिया है, ए बी दिया है और आपको बी ए मिल जाए, क्या मिल जाए, बी ए मिल जाए तो वो सममित हो जाएगा। संक्रामक के लिए क्या ध्यान देना है कि अगर A B belongs to R दिया है, इसके अलावा B C belongs to R दिया है, ये दिया है, और आपको A C belongs to R मिल जाए, क्या A C belongs to R मिल जाए तो वह एक संक्रामक संबंध हो जाएगा। तो ये तीन परिभाषाएं हैं, बहुत ही सिंपल। सौतुल्य के लिए इतना, सममित के लिए, सममित के लिए इतना और संक्रामक के लिए ये चीज, ठीक है, जिसको आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं तुल्यता संबंध। तो जैसे मैंने आपसे कहा इक्विवेलेंस रिलेशन, यदि कोई संबंध सौतुल्य, सममित और संक्रामक होता है तो उसे तुल्यता संबंध कहते हैं, सिंपल, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। माना ए बराबर वन टू थ्री है और आर के अंदर one one two two three three one two and two one दिया है। तो ये देखिए, पहली बात तो वन टू थ्री के लिए आपके पास one one two two and three three है, सौतुल्य हो गया, बिल्कुल ठीक है। वन टू दिया है, टू वन दिया है, तो देखो वन टू के बाद टू वन दिया है तो ये आपका सममित भी हो रहा, ठीक है। अब देखो वन टू है, टू, टू वन है, तो अगर आपने टू टू हटाया तो क्या मिलना चाहिए आपको, वन वन, तो वन वन भी दिया है तो ये संक्रामक भी हो रहा है, ठीक है। तो चूंकि आप देख पा रहे हो कि चूंकि आर सौतुल्य, सममित और संक्रामक है, इसलिए आर तुल्यता संबंध है, सिंपल, ठीक है। तो आगे देखते हैं, परिभाषा आपको अच्छी तरीके से याद हो जानी चाहिए तीनों की, ठीक है। किसी समुच्चय ए पर कोई संबंध आर तुल्यता संबंध कहलाता है यदि किसी समुच्चय ए पर कोई संबंध आर तुल्यता संबंध कहलाता है यदि आर स्वतुल्य है, आर सममित है, आर संक्रामक है, ठीक है। अब स्वतुल्य की परिभाषा क्या कि सभी A belongs to capital A के लिए A A belongs to capital R हो जाए। सममित की परिभाषा A B belongs to capital A, अगर ए बी दो चीजें कैपिटल ए में दिया है तो अगर संबंध में ए बी दिया है तो आपको बी ए मिल जाए, ठीक है। अगर ए बी सी तीन चीजें समुच्चय में है और संबंध में दो चीजें हैं कि A B belongs to R और B C belongs to R और इसके साथ A C belongs to R मिल जाए तो उसे अपन संक्रामक संबंध बोल देंगे। तो ये आपकी जो तीन परिभाषाएं दी ना, ये ये इंपॉर्टेंट है, इनको आपको अच्छे तरीके से याद रखना है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं और बढ़िया क्वेश्चन है। उदाहरण नंबर दो, मान लीजिए टी किसी समतल में स्थित समस्त त्रिभुजों का एक समुच्चय है, ठीक है। त्रिभुजों का समुच्चय की बात कर रहा है समुच्चय टी में आर बराबर दे रहा है T1 T2 such that T1 T2 के सर्वांगसम है, एक संबंध है। सिद्ध कीजिए टी एक तुल्यता संबंध है। कैसे करेंगे समझ लीजिए। देखो पहली बात तो स्वतुल्य की बात कर लो तो कोई भी त्रिभुज, कोई भी त्रिभुज स्वयं के लिए स्वतुल्य होगा। अरे भाई अगर कोई त्रिभुज है तो ये खुद के लिए तो सर्वांगसम होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो यहां से आप बता रहे हो कि कोई भी त्रिभुज स्वयं के लिए सर्वांगसम होता है, इसलिए संबंध स्वतुल्य संबंध है। कोई भी त्रिभुज स्वयं के लिए सर्वांगसम होता है, इसलिए संबंध स्वतुल्य संबंध है। फिर सममित की बात कर लो, सममित में अगर T1, समझना, अगर T1 T2 के सर्वांगसम है, T1 T2 के सर्वांगसम है, तो आप कह, कह देंगे कि T2 by T1 के भी सर्वांगसम होगा, T2 T1 के सर्वांगसम होगा। इस स्थिति में सममित भी हो जाएगा, ठीक है, सममित हो गया। फिर संक्रामक की बात कर लेते हैं, तो T1 अगर T2 के सर्वांगसम हो रहा, T1 T2 के सर्वांगसम हो रहा, T2 T3 के सर्वांगसम हो रहा, तो यहां से आप देख पा रहे हो कि अगर T2 ये हटाया तो T1 T3 के भी सर्वांगसम रहेगा। अरे भाई T1 जो है वो T2 के सर्वांगसम हो रहा और T2 T3 के सर्वांगसम हो रहा। इस स्थिति में आप साफ तौर पे कह पा रहे हो कि T1 जो है वो T3 के सर्वांगसम रहेगा। तो यहां से आपने बता दिया कि संक्रामक भी है, स्वतुल्य भी है, सममित भी है और संक्रामक भी है, तीनों स्थिति हो रही है। तो यहां से आपको लिख देना है कि तुल्यता संबंध है और ज्यादा कुछ खास नहीं लिखना है, जो जो चीज मैंने बोली है वही चीज सेम आपको लिख देनी है। तो आप इस प्रकार से लिख देंगे कि जो आपको T दिया है, T क्या कह रहा है, त्रिभुजों का समुच्चय कह रहा है, और R आपको इस प्रकार से दे दिया कि T1 T2 सच है T1 T2 के सर्वांगसम है, ये आपको चीज दी हुई है। वो कह रहा था तुल्यता संबंध दिखाना है, स्वतुल्य सममित और संक्रामक की बात करेंगे। तो स्वतुल्य के लिए मैंने आपको क्या बताया कि चूंकि प्रत्येक त्रिभुज स्वयं के सर्वांगसम होता है, कोई भी त्रिभुज होगा स्वयं के सर्वांगसम होगा, इसलिए आर तुल्य स्वतुल्य संबंध बता रहे हो आप, ठीक है। कोई भी त्रिभुज स्वयं के लिए सर्वांगसम होता है, इसलिए आर जो यहां पर होगा वो स्वतुल्य हो जाएगा, ठीक है। फिर सममित की बात कर लो, सममित में दो चीजें लेनी है, T1 T2 दो ले लेंगे। तो अगर T1 T2 belongs to R है, मतलब ये आपको पहले से दिया होगा, T1 T2 के सर्व, सर्वांगसम है, ये आपको पहले से दे रहा है। T1 T2 के इंप्लाइज है T1 T2 के सर्वांगसम है। अगर T1 T2 के सर्वांगसम है तो आप कह सकते हैं कि T2 T1 के सर्वांगसम होगा, ठीक है ना भाई। अगर दो त्रिभुज में एक T1 है और एक T2 है, अगर T1 T2 के सर्वांगसम हो रहा है तो आप कहेंगे कि T2 T1 के भी सर्वांगसम हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए implies that T2 T1 belongs to R, T2 T1 belongs to R मिल गया, तो यहां से आप कह देंगे कि R सममित संबंध है, ठीक है ना। हमें क्या सममित में क्या देखना पड़ता है कि अगर T1 T2 belongs to R है तो आपने दिखा दिया कि T2 T1 belongs to R हो गया, इसलिए R सममित है। इतना संक्रामक में यहां पर आपको दो चीजें मान के चलनी पड़ती है और तीसरी चीज अपन सिद्ध करके दिखाते हैं, ठीक है ना।
तो यहाँ पर दो चीज मान ली कि T1 T2 belongs to R है और T2 T3 belongs to R है। अब T1 T2 belongs to R, T1 T2 belongs to R का मतलब क्या कि इंप्लाइज that T1 T2 के सर्वांग सम है, ये समीकरण नंबर एक मान लेते हैं। और T2 T3 belongs to R कह रहा है, इसका मतलब T2 T3 के सर्वांग सम है, ये समीकरण नंबर दो मान लिया। और समीकरण एक और दो के आधार पे आप क्या बता सकते हो, समीकरण एक और दो के आधार पे आप कह सकते हो कि T1 T3 के सर्वांगसम होगा, ठीक है, यानी implies that T1 T3 belongs to R, T1 T3 belongs to R ये आपने दिखा दिया, तो यहां से आप दिखा देंगे कि इसलिए आर संक्रामक संबंध है। तो आप बता रहे हैं कि चूंकि आर स्वतुल्य सममित और संक्रामक है, अतः आर एक तुल्यता संबंध है। इतना पूरा आपको बताना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल चीज है, कोई ज्यादा आपको दिक्कत है नहीं, प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी से बने लगेगा, ठीक है। आगे देखते हैं उदाहरण नंबर तीन ले, ले लीजिए। मान लीजिए कि L किसी समतल में स्थित समस्त रेखाओं का एक समुच्चय है तथा R L1 L2 such that L1 L2 पर लंब है। समुच्चय L में परिभाषित एक संबंध है। सिद्ध कीजिए कि आर सममित है किंतु यह ना तो स्वतुल्य और ना संक्रामक है। जरा सवाल को समझने की कोशिश कीजिए, क्या कह रहा है, कह रहा है L1 L2 पर लंब है। L1 L2 पर लंब है, इसका मतलब क्या कि इस प्रकार से देख लीजिए कि ये L1 ले लिया और ये L2 ले लिया, ठीक है, इस तरीके से L1 L2 ले लिया। तो यहां पर अगर कोई एक रेखा की बात करें तो सौतुल्य के लिए आपको एक ही चीज लेनी पड़ती है, ठीक है। सौतुल्य के लिए अगर आपने एक लाइन ले ली, ठीक है, तो कोई एक लाइन स्वयं पर कभी लंब होगी, कोई भी लाइन स्वयं पर कभी लंब नहीं होगी, वो तो सिंगल लाइन है ना, तो कोई भी लाइन स्वयं पर लंब नहीं होगी, इसका मतलब सौतुल्य नहीं है, ठीक है। सममित की बात कर लो तो सममित में देख पा रहे हो अगर L1, L1 L2 पर लंब आप देख पा रहे हो तो L2 L1 पर भी लंब है, ये दोनों आपस में लंब है तो सममित है। अब अगर संक्रामक की बात कर लें तो L1 ये ले लिया और L2 इस पर लंब दिखा दिया और L3 और L3 आपने इस, इस प्रकार से दिखा दिया कि L1 L2 पर लंब है और L2 L3 पर लंब है, इस तरीके से। लेकिन अगर हम बात करें L1 और L3 की तो ये आपस में लंब नहीं हो रही बल्कि समांतर हो रही है। L1, L1 और L3 की अगर आप बात कर रहे हैं तो ये आपस में लंब नहीं होकर समांतर हो रही हैं, तो उस स्थिति में ना सौतुल्य है ना संक्रामक है, लेकिन सममित दिखा रहे हो आप, ठीक है। सौतुल्य नहीं है, क्यों? क्योंकि कोई भी रेखा स्वयं पर लंब नहीं होती है तो सौतुल्य नहीं हो रही है। सममित है, अगर L1 L2 पर लंब हो रही है तो L2 L, L1 पर भी लंब है, तो सममित है। संक्रामक नहीं है, क्यों? क्योंकि L1 अगर L2 पर लंब है और L2 L3 पर लंब हो रही है तो L1, L1 जो है वो L3 पर लंब ना होकर समांतर रेखा हो जाएगी, ठीक है।
तो यहां से आप बता देंगे कि चूंकि आपको क्या दिया है कि L दिया है समतल में स्थित रेखाओं का समुच्चय और संबंध R दे दिया L1 L2 such that L1 L2 पर लंब है, ये आपको दिया। तो समतुल्य के लिए क्या बता रहे हैं कि भाई चूंकि कोई भी रेखा स्वयं पर लंब नहीं हो सकती है इसलिए R समतुल्य नहीं है। सिंपल, जैसे मैंने आपको कहा कोई भी रेखा स्वयं पर लंब नहीं हो सकती इसलिए R समतुल्य नहीं है। सममित की बात कर लें, अगर L1 L2 belongs to R, देखो सममित में आपको एक चीज दी रही रहेगी और दूसरी चीज आपको दिखानी है, ठीक है। इसी प्रकार संक्रामक में दो चीज लेकर चलना और तीसरी चीज दिखानी है, ठीक है ना, ये पहले से मान के चलना अपन को। तो सममित में क्या लिया अपन ने कि L1 L2 belongs to R, ये लेके चली, इसका मतलब L1 L2 पर लंब है। अब अगर L1 L2 पर लंब है तो हम कह सकते हैं भाई L2 L1 पर लंब होगी, ठीक है। अगर कोई रेखा दूसरी रेखा पर लंब है तो दूसरी रेखा पहली वाली रेखा पर भी लंब होगी, इस प्रकार से। तो यहां से आपने क्या कह दिया कि L2 L1 belongs to R, ये दिखा दिया। तो यहां से आपने कह दिया कि R सममित है। फिर संक्रामक की बात कर लेते हैं, तो अगर दो चीजें लेके चलनी है, अगर L1 L2 belongs to R है और L2 L3 belongs to R है, मतलब L1 L2 belongs to R का मतलब L1 L2 पर लंब है, समीकरण एक ले लिया, और L2 L3 belongs to R का मतलब L2 L3 पर लंब है, समीकरण नंबर दो ले लिया, ठीक है। तो समीकरण एक और दो के आधार पे आप क्या देख पा रहे हो, देखो यहाँ पर अगर L1 ये जो है वो L2 पर लंब दिखा दी और L2 जो है वो L3 पर लंब दिखा दी, तो समीकरण एक और दो के आधार पे L1 और जो L3 होगी, चित्र पे देख पा रहे हो L1 L3 आपस में लंब ना होकर समांतर रेखाएं हो जाएंगी, ठीक है। समीकरण एक और दो के आधार पर L1 L3 के लंब नहीं होगी बल्कि L1 L3 के समांतर है, ठीक है। तो implies that L1 L3 not belongs to R, इसका मतलब इसलिए R संक्रामक नहीं है, संक्रामक नहीं है। तो आपको जो सिद्ध करना था कि अतः सिद्ध है कि R सममित है परंतु ना तो समतुल्य है और ना संक्रामक है, समतुल्य और संक्रामक नहीं है, हेंस प्रूव्ड, जो अपन को सिद्ध करना था, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, उदाहरण नंबर चार देखते हैं। सिद्ध कीजिए कि समुच्चय एक दो तीन में आर बराबर दिया है one one two two three three one two two three द्वारा प्रदत्त संबंध समतुल्य है परंतु ना तो सममित है और ना संक्रामक है। तो भैया एक चीज देखो, यहां पर समुच्चय में वन टू थ्री दिया तो वन टू थ्री के में वन के लिए वन वन है, टू टू है एंड थ्री थ्री है, तो समतुल्य तो हो गया भाई, समतुल्य हो गया। अब देखो अगर यहां पर वन टू दिया तो वन टू का उल्टा टू वन होना चाहिए, टू वन नहीं दिया है, जब टू वन नहीं है तो सममित नहीं है। और अगर वन टू है और यहां आप देख रहे हैं टू थ्री है, तो अगर आपने टू टू काटा तो वन थ्री होना चाहिए, वन थ्री नहीं है तो संक्रामक भी नहीं है। किस प्रकार से करना है समझ लीजिए। तो यहां पर मान लिया, माना ए बराबर वन टू थ्री और संबंध आर बराबर one one two two three three one two and two three दे दिया, ठीक है। सबसे पहले आप लिखेंगे समतुल्य की बात, सौतुल्य में। तो सौतुल्य के लिए क्या दिखा रहे हैं कि चूंकि ए बराबर आपने ले लिया वन टू थ्री इस प्रकार से दिया, और आर में आपने देखा कि one one belongs to R है, two two belongs to R है और three three belongs to R है, इसलिए आर सौतुल्य है, आर सौतुल्य संबंध है। ये तो बात हो गई सौतुल्य की, ठीक है। फिर सममित की बात कर लेते हैं। सममित, तो सममित में कैसे दिखाना है कि देखो चूंकि वन टू दिया था, यहां पर आप देख रहे हो कि चूंकि one two belongs to R, लेकिन लेकिन क्या नहीं है, two one, two one not belongs to R, two one not belongs to R, इसीलिए आर सममित नहीं है, ठीक है, आर सममित नहीं है, ठीक है। संक्रामक की बात कर लेते हैं। संक्रामक देख लीजिए, संक्रामक में अगर अपन बात करते हैं तो क्या दिया भाई, देखो वन टू दिया है, टू थ्री दिया है, तो यहां पर अपन क्या दिखा रहे हैं कि चूंकि one two belongs to R और two three belongs to R है, ठीक है, ये दिया है सवाल में दिया है, लेकिन अगर वन टू है टू थ्री है तो क्या हो और होना चाहिए था, वन थ्री और होना चाहिए था, लेकिन लेकिन one three not belongs to R, इसलिए आर संक्रामक नहीं है, आर संक्रामक नहीं है। तो ये अपन को सिद्ध करना था, यहां से कर दिया कि अतः सिद्ध है आर स्वतुल्य है परंतु सममित और संक्रामक नहीं है। तो इस तरीके से आप लिख दे रहे हैं कि अतः सिद्ध है कि आर स्वतुल्य है परंतु सममित और संक्रामक नहीं है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उदाहरण नंबर पांच, ये कह रहा है सिद्ध कीजिए कि पूर्णांकों के समुच्चय जेड में, अब पूर्णांकों के समुच्चय जेड में, अब पूर्णांक क्या होते हैं ध्यान रखिए कि जीरो के राइट साइड में पॉजिटिव संख्या और लेफ्ट साइड में निगेटिव संख्या है, यही होता है पूर्णांक यानी इंटीजर। जीरो प्लस की संख्या और निगेटिव की संख्या, और पूर्णांक में ध्यान रखिएगा कि दशमलव और भिन्न वाली संख्या नहीं आती है, ठीक है। समुच्चय जेड में आर बराबर दे दिया ए बी सच दैट संख्या दो ए माइनस बी को विभाजित करती है द्वारा प्रदत्त संबंध एक तुल्यता संबंध है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप बिल्कुल टिक मार्क लगा लीजिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट के लिए इस, इस वाले सवाल को कई दफा पूछा गया। अब यहां सवाल में होता क्या है कि यहां पर दो की जगह या तो वो सात कर देगा या पांच कर देगा या एम कर देगा, कुछ भी कर सकता है, ठीक है। दो के स्थान पे वो सात पांच एम इस तरीके से सवाल पूछा गया है, कोई दिक्कत नहीं है, सवाल को समझना है क्या हो रहा है, ठीक है।
देखिए अब सौतुल्य की अगर बात करें तो सौतुल्य में देखो, सौतुल्य में एक ही चीज होती है, तो यहां पर ए और ए लेते हैं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है, एक ही चीज लेते हैं। तो अगर a माइनस बी, ए के स्थान पे ए रखना है और बी के स्थान पे भी ए ही रखना है, तो अगर आप a माइनस ए करोगे तो a माइनस ए करने पर जीरो मिलेगा, और जीरो में दो का भाग जाता है, जीरो में दो का भाग जाता है तो सौतुल्य हो गई, पहली बात तो हो गई, सौतुल्य दिखा दिया। फिर सममित की बात करें तो सममित में एक चीज होती है, दूसरी चीज दिखा देते हैं। तो इसका मतलब क्या कि अगर a minus B, a minus B दो से डिवाइड है, a माइनस बी में दो का भाग जा रहा है, तो यहां से आप दिखा सकते हो, अगर माइनस कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा b minus a upon two, तो यहां से माइनस को हटा दोगे और b माइनस ए, माइनस को हटा देना और b minus a upon two, यानी b माइनस ए में भी दो का भाग जाएगा, ठीक है, तो सममित हो गया। अब समझो कैसे, मान लो चार माइनस दो ले लिया, ठीक है, चार माइनस दो ले लिया बटे दो किया, तो चार अच्छा यहां पर अपन संख्या वो लेंगे जिसमें पहली कंडीशन अप, हो रही हो, पहली कंडीशन लागू हो रही हो। ऐसा नहीं आप यहां ये नहीं दिखा सकते कि फाइव माइनस फाइव माइनस आपने टू ले लिया, अब यहां पर तीन आया जिसमें दो का भाग नहीं जा रहा, ऐसा नहीं करना आपको, तो वो लेना है जिसमें दो का भाग, जिसको घटाने पर दो का भाग जाएगा। तो क्या उसका उल्टा हो जाएगा, मतलब अगर संख्याओं को पलट दे तो कैसा ऐसा संभव है, समझना बात को। तो ये कंडीशन जब लागू ही नहीं होगी तो इसको लेना ही नहीं है, इस बात को समझना। कई लोगों के दिमाग में ये आएगा कि सर फाइव माइनस वन बराबर फोर ले लिया अपॉन टू, तो ये तो हो रहा ना, आप वो क्यों नहीं ले रहे जिसमें जैसे कह दिया जाए कि सेवन माइनस टू ले लो, अब तो नहीं जा रहा सर डिवाइड, ये सात भी पूर्णांक है और दो भी पूर्णांक है, तो आपको तो ऐसी चीज लेनी ही नहीं है। मतलब क्या कि पहली कंडीशन सममित में क्या होता है कि पहली कंडीशन लेके चलनी है और दूसरी कंडीशन दिखा देनी है, यानी ए और बी लेके चलना है और बी और ए लेके दिखा देना है, ठीक है। इसी प्रकार संक्रामक में दो चीजें लेके चलेंगे और तीसरी चीज दिखा देंगे, समझना बात को। तो यहां पर वही चीज कह रहे हैं कि अगर फोर माइनस टू में दो का भाग जाएगा, बिल्कुल जाएगा, तो अगर आपने यहां पर कर दिया टू माइनस फोर, तो अब यहां से जो मिलेगा माइनस का दो, इसमें भी दो का भाग जाएगा, ठीक है। अगर फोर माइनस टू में दो का भाग जा रहा है तो टू माइनस फोर में भी दो का भाग जाएगा। इसका मतलब क्या कि अगर a माइनस बी में दो का भाग जा रहा है तो b माइनस ए में भी दो का भाग जाएगा, सिंपल। अब बात कर लेते हैं संक्रामक की। तो देखो संक्रामक में क्या कि अगर a माइनस बी में दो का भाग जाएगा और b माइनस सी में दो का भाग जाएगा, अगर a माइनस बी में और b माइनस सी में दो का भाग जा रहा है तो बस आपको करना क्या है कि इन दोनों को जोड़ देना है। तो अगर जोड़ दोगे तो a minus b plus b minus c और प्लस बी और माइनस बी कट जाएगा, यहां से बचेगा a माइनस सी, इसमें भी दो का भाग जाएगा, सिंपल।
अब समझ लो कैसे, मान लो अपने ले लिया सिक्स, तो अगर सिक्स माइनस फोर लिया, अगर आपने ले लिया छह चार दो, ये संख्या ले ली, तो छह माइनस चार करो, यहां से दो मिलेगा, इसमें दो का भाग जाएगा। फोर माइनस टू करो, इसमें दो का दो मिलेगा, यहां पर भी दो का भाग जाएगा, है ना। तो अगर आपने सिक्स और टू को घटाया, सिक्स माइनस टू किया, या फिर six minus four plus four minus two, इस प्रकार से, ये ए माइनस बी है, ये बी माइनस सी है, A minus B, B minus C, और उन दोनों को जोड़ दिया तो प्लस चार माइनस चार कट गया, सिक्स माइनस टू यानी फोर अपॉन टू, इसमें भी दो का भाग जाएगा, सिंपल, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लिख देना। आप प्रॉपर तरीके से क्या, क्या कैसे लिखना है वो समझते हैं। तो किस प्रकार से आपको लिखना है मैंने आपको बता दिया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। दो के स्थान पे हम पांच, सात या एम करके भी आप सवाल पूछा गया है, ठीक है। दो के स्थान पे सात भी पूछा गया है, दो के स्थान पे पांच करके भी पूछा गया है, और इंपॉर्टेंट सवाल है। पुराने पेपरों को आप उठा के देखिए तो आपको पता चलेगा कि ये सवाल आया है कई दफा। तो पूर्णांकों के समुच्चय जेड में ये आपको दे रखा है कि आर बराबर ए बी सच दैट संख्या दो ए माइनस बी को विभाजित करती है, यानी ए और बी को घटाएं, ए माइनस बी करें और उसमें दो का भाग जा रहा है, ये सवाल कह रहा है, ठीक है। तो स्वतुल्य के लिए क्या कर दिखाओगे, और आपको सब कुछ नहीं दिखाना, जैसे मैंने आपको बताया कि संख्या करके आपको दिखाने की जरूरत नहीं है, पूरी परिभाषा के तौर पे आप दिखाओगे। कैसे, इसको बोलते हैं फॉर ऑल, ये जो उल्टा ए होता है ना, ये जो उल्टा ए, इसको बोलते हैं अपन फॉर ऑल, यानी प्रत्येक, ठीक है, या सभी के लिए, प्रत्येक या सभी के लिए बोलते हैं। तो for all A belongs to Z में, for all A belongs to Z में, यानी पूर्णांक के अंदर जितनी भी संख्याएं आती हैं सबके लिए, अगर आप देखो तो ए माइनस ए, किसी भी संख्या को स्वयं में घटाओगे तो जीरो मिलेगा और जीरो में दो का भाग जाता है, ए माइनस ए बराबर जीरो, जो कि दो से विभाजित है, तो इसीलिए आर स्वतुल्य है, पहली कंडीशन। फिर सममित की बात कर लो, माना A B belongs to Z में दो संख्याएं ले ली ए और बी, कोई भी दो संख्याएं, अगर इस प्रकार से कि यदि A B belongs to R, मतलब ये आर के अंदर पहले से हैं, ठीक है, तो A B belongs to R का मतलब implies that A minus B दो से विभाजित है। अब माइनस कॉमन निकाल लो, माइनस कॉमन निकाला तो माइनस बी माइनस ए दो से विभाजित है। अब माइनस को अगर आप हटा भी दोगे तो बी माइनस ए भी दो से विभाजित होगा, implies that B A belongs to R. ये चीज मैंने आपको समझाई थी कैसे, कि मान लो अगर लिखा है तेरह माइनस नौ, तेरह माइनस नौ चार आता है जो कि दो से डिवाइड हो रहा। अगर आप नौ माइनस तेरह करोगे तो यहां से माइनस चार मिलेगा, इस माइनस चार में भी दो से दो का भाग जाएगा, ठीक है, इस माइनस चार में भी दो का भाग जाएगा। तो बस यही चीज आप दिखा रहे हो कि b minus A belongs to R, b minus A belongs to R. तो यहां से आपने क्या कह दिया कि आर, इसलिए आर सममित है। आर क्या है, सममित है। संक्रामक की बात कर लेते हैं, माना ए बी सी, अब संक्रामक में तीन चीजें लेनी है, ध्यान रखना, A B C belongs to Z में, यदि ए बी और संक्रामक में तीन चीजें समुच्चय के अंदर होती हैं, दो चीज संबंध में लेते हैं और तीसरी चीज संबंध में दिखा देते हैं, ठीक है। तो A B belongs to R है, ये ले लिया, और B C belongs to R है, ये दो चीजें ले ली। तो अगर A B belongs to R है, इसका मतलब ए माइनस बी दो से विभाजित है, और B C belongs to R है, इसका मतलब बी माइनस सी दो से विभाजित है। इसको समीकरण एक और दो माना और समीकरण एक और दो को जोड़ दिया समीकरण वन प्लस टू से। अब समीकरण वन प्लस टू को जोड़ देना है, तो यहाँ पर देखो ए माइनस बी और बी माइनस सी को आप जोड़ रहे हो, तो A minus B plus B minus C दो से विभाजित होगा, और यहाँ पर क्या होगा, ये माइनस का बी प्लस का बी कट जाएगा, तो आप यहाँ से कह रहे हैं implies that A minus C, A minus C भी दो से विभाजित है, भी दो से विभाजित हो जाएगा, इसलिए आर संक्रामक है। तो यहाँ से आपने दिखा दिया कि चूंकि आर स्वतुल्य सममित तो संक्रामक है, अतः आर तुल्यता संबंध है, इक्विवेलेंस रिलेशन आप दिखा रहे हो, ठीक है ना। तो इस तरीके से करना था। अब यहां पर अगर दो की जगह वो पांच भी कह देता या सात कह देता तो कोई अंतर नहीं आता। दो के स्थान पे आप पांच लिख दीजिए, सात लिख दीजिए और पूरा का सब पूरा का जो कहते हो सवाल कर दीजिए। और यहां पर प्रैक्टिस मेन है, प्रैक्टिस करेंगे। देखो ये सवाल होते हैं थ्योरी वाले, इनमें ज्यादातर थ्योरी होती है, यहाँ पर दो प्लस दो बराबर चार नहीं कर रहे हो, कैलकुलेशन ज्यादा है नहीं है, थ्योरी थ्योरी सवाल है, तो थ्योरी को अच्छी तरीके से समझिएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्या कह रहा है उदाहरण नंबर छह देखिए कि मान लीजिए कि समुच्चय ए बराबर एक दो तीन चार पांच छह सात में आर बराबर दे दिया A B such that A तथा बी दोनों ही या तो विषम है या सम है, मतलब सम और सम आपस में रिलेट कर रहे हैं और विषम संख्या विषम संख्या आपस में रिलेट कर रही है, ठीक है। द्वारा परिभाषित एक संबंध है, सिद्ध कीजिए आर एक तुल्यता संबंध है। आपको बताना है कि जो आर है वो तुल्यता संबंध बना रहा। साथ ही सिद्ध कीजिए कि उप समुच्चय एक तीन पांच सात के सभी अवयव एक दूसरे से संबंधित हैं और उप समुच्चय दो चार छह के सभी अवयव एक दूसरे से संबंधित हैं, परंतु उप समुच्चय एक तीन पांच सात का कोई भी अवयव उप समुच्चय दो चार छह के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है। पहले तो सवाल समझो, आपको समुच्चय दे दिया ए बराबर एक दो तीन चार पांच छह सात और संबंध दे रहा है आर क्या कि ए तथा बी दोनों या तो विषम है या सम है, मतलब सम सम से कनेक्टेड है और विषम विषम से कनेक्टेड है। इस स्थिति में आप जो संबंध बनाओगे वो किस प्रकार से बना सकते हो, तो पहली बात दिया है एक दो तीन चार पांच छह सात समुच्चय और संबंध दे दिया ए तथा बी दोनों या तो विषम है या सम है। तो अगर आप संबंध बनाओगे तो वन का वन से कनेक्शन दिखाओगे, वन का थ्री से, वन का फाइव से, वन का सेवन से, यानी सम संख्या सम संख्या के साथ कनेक्टेड होगी और विषम संख्या विषम संख्या के साथ कनेक्टेड दिखा दोगी, ठीक है। तो यहां से आपने दिखा दिया, आप देखो one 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 three one five one seven विषम की विषम से दिखाना है, three one three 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 five three seven, five one five three five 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 seven, seven one seven three seven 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 five seven seven, और सम की सम से दिखा देनी दो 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 चार दो छह, चार दो चार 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 छह, छह दो छह चार छह छह, ये दिखा दिया। तो यहां देखो स्वतुल्य की बात कर लो तो देखो ए दिया था one two three four five six seven, तो देखो वन वन है बिल्कुल, टू टू है, थ्री थ्री है, फोर फोर है, फाइव फाइव है, सिक्स सिक्स है एंड सेवन सेवन है। स्वतुल्य हो गया बिल्कुल। अब किसी भी एक चीज को उठा लो तो और उसका देख लो दूसरा रेप्लिकेट है कि नहीं, सममित के लिए उसका दूसरे का उल्टा हो रहा कि नहीं हो रहा देख लो। जैसे अगर आपने वन थ्री लिया तो देखो थ्री वन है बिल्कुल है, अगर आपने थ्री सेवन लिया तो देखो सेवन थ्री है बिल्कुल है, अगर टू सिक्स लिया तो देखो सिक्स टू है, तो सममित दिखा रहे हो बिल्कुल। अब देखो अगर वन थ्री है थ्री फाइव है तो देखो वन फाइव है, कुछ भी उठा के देख लो आपको स्वतुल्य भी मिलेगा सममित भी मिलेगा, ठीक है। यहां देख लो फोर टू है, इसके अलावा फोर टू देख लिया, फोर सिक्स है तो देखो टू सिक्स है, ठीक है। देखो सेवन फाइव ले लिया, फाइव सेवन ले लिया तो देखो सेवन सेवन भी है। तो यहां से आप कुछ भी ले लो। और अब आपको क्या लिखना है थ्योरी में, आपको पूरी स्वतुल्य, सममित और संक्रामक तीनों की परिभाषाएं लिख देनी है, ठीक है। बस देखो किस किस प्रकार से दिखा रहे हैं। स्वतुल्य में for all A belongs to capital A में A A belongs to R है, इसलिए आर स्वतुल्य है, स्वतुल्य की बता दिया। सममित में माना A B belongs to capital A में यदि A B belongs to R है तो B A belongs to R है, ये आप दिखा रहे थे, इसलिए आर सममित है। फिर संक्रामक की बात कर लो कि माना A B C belongs to capital A में यदि A B belongs to R और B C belongs to R है, ये दो चीजें हैं, ठीक है, यह दो चीजें हैं तो आप आप दिखा रहे हो कि implies that AC belongs to R है, ये भी आप दिखा रहे हो, ठीक है, इसलिए आर संक्रामक है। तो स्वतुल्य सममित और संक्रामक में कुछ नहीं, अब इस तरीके की चीजों में सिर्फ परिभाषा लिख देते हैं बस, पर्याप्त है। तो चूंकि आर स्वतुल्य सममित और संक्रामक है, इस अतः आर तुल्यता संबंध है। और आपने एक चीज और नोटिस करी होगी इस पूरे इसमें कि यहां पर सम संख्या आपस में कनेक्टेड हो रही है और विषम संख्या आपस में कनेक्टेड हो रही है। सम का विषम से और विषम का सम से कोई कनेक्शन नहीं हो रहा है। तो यहां पर समीकरण एक मान लिया और क्या दिखा रहे हो आप कि समीकरण एक से संबंध आर से स्पष्ट है कि सभी विषम अवयव, सभी विषम अवयव या विषम उपसमुच्चय, सभी विषम अवयव एक तीन पांच सात आपस में ही संबंधित है और सभी सम अवयव दो चार छह भी आप स्वयं में ही संबंधित है और एक तीन पांच सात का कोई भी अवयव दो चार छह के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है। हेंस प्रूव्ड, इतना आपको दिखाना था बस सिंपली।
तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है यदि वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करने के साथ साथ चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा, नहीं तो हमारे जो वीडियो आते हैं उनका आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आप कहेंगे कि सर ये क्लास नहीं हुई, जबकि वो क्लास हो चुकी होगी। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा। इसके अलावा हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के हैंडल जो हैं वो आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां पर जाइए, आप मुझे आप हम लोगों को फॉलो भी कर सकते हैं xpclasses को। तो इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर, इन सब जगह के लिंक आपको वहां पर मिल जाएंगे। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो इंस्टाग्राम पर आप मुझसे पूछ सकते हैं, डीएम कर सकते हैं, आप अपनी बात रख सकते हैं, मुझसे कह सकते हैं। अब इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।